Instantaneous displacement current of 1 ampere in the space between parallel plate capacitor of 1 microfarad can be established. अब क्योंकि डिस्प्लेसमेंट करंट की बात हो रही है बिटवीन प्लेट्स ऑफ कैपेसिटर, तो अब देखो मैं ये जानता हूँ कि कैपेसिटर के जो प्लेट्स पे चार्ज है वो इतना है, Q is equals to C V है, और करंट निकालनी है तो वो क्या हो जाएगा, D Q by D T हो जाएगा क्या? और अगर तुम कह दो तो मैं उसको ऐसे लिख दूँ क्या, C into D V by D T. बस यही पूछा है मेरे को, चेंजिंग potential difference कितना वोल्ट पर सेकंड से चेंज हो रहा है। तो आईडी की जो वैल्यू है वो आ रखी है 1 एम्पियर, कैपेसिटेंस है टेन, अ, 1 माइक्रोफैराड, और डीवी बाई डी टी है वो पता करना है। तो डीवी बाई डी टी आ जाएगा अपने पास 10 पावर 6 वोल्ट पर सेकेंड। तो ऑप्शन बी आ जाना चाहिए, राइट।